समाचार सेवा प्रभाग से प्रस्तुत है हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम Public स्पीक।
सुनो, जीवन का प्रमाण बुनो, हाथ में मोबाइल ले लो, चेहरे का पहचान ले लो। आसान है, इजी है, ऐप इसकी क्रेजी है, आपकी ही मर्जी है, अपना लो ये अर्जी है। फेस का ऑथेंटिकेशन, लाइफ का वेरिफिकेशन, देना ही है कंपल्शन, कर दिया सिंप्लीफिकेशन। कहीं जाने की जरूरत कहाँ, फेस ऑथेंटिकेशन जहाँ, फिर भी जाने की जरूरत जहाँ, डीएलसी के कैंप वहाँ। कभी जाने की जरूरत कहाँ, टीओपीपीडब्ल्यू जहाँ, हम लोगों का पहल अनोखा, बदला भारत कर धमाका।
नमस्कार श्रोताओं, कार्यक्रम Public स्पीक में आप सबका स्वागत है। मैं हूं Kanak Lata. आज का विषय है Digital Life Certificate. सेवानिवृत्ति के बाद मिलने वाली पेंशन अवकाश प्राप्त नागरिकों के लिए आय का महत्वपूर्ण स्रोत होती है। इससे वे अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बने रहते हैं और साथ ही अचानक आ पड़ी जरूरतों के लिए उन्हें दूसरों पर आश्रित नहीं रहना पड़ता। पेंशन भोगियों को साल में एक बार नवंबर में बैंक या अधिकृत एजेंसी में जीवन प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य है। व्यक्तिगत रूप से वहां उपस्थित होना और जीवन प्रमाण पत्र जमा करना सबसे बड़ी समस्या होती है। खासतौर से अतिवृद्ध, बीमार और शारीरिक रूप से कमजोर लोगों की परेशानियों को देखते हुए सरकार ने Digital Life Certificate योजना आरंभ की है। इसी योजना के बारे में विस्तार से चर्चा और आप लोगों के सवालों के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पेंशन और पेंशनर कल्याण विभाग में संयुक्त सचिव Dhrubajyoti Sengupta और रक्षा लेखा विभाग में संयुक्त रक्षा महानियंत्रक पेंशन सुश्री Molly Sengupta. स्टूडियो में आप दोनों का स्वागत है।
नमस्कार।
नमस्कार। श्रोताओं, स्टूडियो की फोन लाइंस खुली हुई हैं। नंबर है दो तीन तीन एक चार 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 और दो तीन चार दो एक शून्य पाँच शून्य। दिल्ली से बाहर के श्रोता इन नंबरों से पहले शून्य एक एक लगाना न भूलें। व्हाट्सएप नंबर नौ दो आठ नौ शून्य नौ चार शून्य चार चार पर भी प्रश्न भेजे जा सकते हैं। आप हमारे Twitter handle at A I R news alerts पर भी हैशटैग आस्क ए I R के जरिए अपने सवाल पोस्ट कर सकते हैं। ये कार्यक्रम हमारे mobile app NEWS ON AIR और दूरदर्शन की डीटीएच सेवा पर भी उपलब्ध है। कार्यक्रम की शुरुआत में ध्रुव ज्योति जी, हम ये जानना चाहेंगे कि Digital Life Certificate योजना कब शुरू की गई और इसे जमा करने की क्या प्रक्रिया होती है, साथ ही किन किन दस्तावेजों की जरूरत होती है।
जी, ऐसा है कि लाइफ सर्टिफिकेट जो जीवन प्रमाण पत्र है, ये एक एक पद्धति है जिसके ज़रिए हर पेंशनधारी उनको ये बताना पड़ता है सरकार को कि मैं जीवित हूँ। साल में एक बार ये जमा होता है और पहले से ये प्रक्रिया चूँकि प्रावधान है, सरकारी प्रावधान है हर पेंशनधारी के लिए, हर पेंशन भोगी के लिए, चाहे वो कुटुंब पेंशनर हो, मतलब फैमिली फैमिली पेंशनर हो या कोई भी श्रेणी के पेंशनर हो, तो इनको साल में एक बार बैंक जाकर या पोस्ट ऑफिस से लेते हैं तो पोस्ट ऑफिस जाकर मैनुअली ये प्रमाण पत्र जमा करना पड़ता था। 2014 से हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में ये Digital Life Certificate हम लोगों ने इस प्रावधान को लाया, जिसके जरिए आपके आधार से एनेबल्ड जो प्रक्रियाएँ हैं, जैसे आपके फिंगरप्रिंट्स हैं, जैसे आपके आइरिस हैं, आँखों के आइरिस हैं, इसके जरिए ये Digital Life Certificate की प्रक्रिया शुरू हुई। और 2019 के बाद से इसमें और भी पेंशनर पेंशन भोगियों के लिए और आसान बनाने के लिए, खास करके जो और भी वृद्ध हैं, जो 80 साल के उम्र के से ज़्यादा हैं, उनके लिए और इसको सुगम्य बनाने के लिए इसको फेस ऑथेंटिकेशन, जो चेहरे का जो पहचान है, उसके जरिए इसको घर बैठे आप कर सकते हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म
ये 2019 से हम चला रहे हैं। और ये Digital Life Certificate देने की प्रक्रिया में आपको जो बेसिक जो दस्तावेज हैं वो आपके पीपीओ नंबर्स हैं, वो देने पड़ते हैं, अकाउंट नंबर है, आपका नाम है, उसकी जो वर्तनी है, उसका जो स्पेलिंग है, उसको सही तरीके से उसको देना पड़ता है।
हम्म
और बहुत आसान है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ दस्तावेज आपको देना नहीं पड़ता है और इसके ज़रिए आप जमा कर सकते हैं।
हम्म। जीवन प्रमाण पत्र नवंबर में जमा कराना होता है। अगर इस महीने में किसी कारणवश हम नहीं करा सकते तो क्या प्रावधान है इसके लिए?
देखिए, चूँकि पेंशन भोगी कल्याण विभाग हमेशा ये कोशिश में कार्यरत रहते है रहता है कि किस तरह से पेंशनर्स को आसान रहे जो भी कार्य करने में, जो भी प्रावधान है उसके उसकी पुष्टि करने में, तो जो ज़्यादा उम्र के लोग हैं, जो 80 साल से ऊपर के उम्र के लोग हैं, उनको अक्टूबर महीने से ही जो बैंक्स हैं वो Digital Life Certificate उसको लेते हैं, लाइफ सर्टिफिकेट भी जमा करते हैं।
हम्म हम्म
और नवंबर में भी अगर हम लेते हैं, अगर वो जमा नहीं कर पाते हैं तो ये प्रावधान है कि नॉर्मली हम एक महीना और वेट करते हैं, एक अपेक्षित है कि अगर कोई पेंशनर कहीं बाहर है, कहीं बीमार पड़ गया है, तो कोशिश हमारी इस अभियान से ये रहता है कि सारे पेंशनर्स के साथ हम संपर्क में आएँ और चाहे वो कोई भी श्रेणी के पेंशनर हो, और उससे हम लाइफ सर्टिफिकेट जीवन प्रमाण पत्र जमा करवा लें।
हम्म
लेकिन अगर कोई कारणवश ये हो जाता है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। हम नॉर्मली एक महीना और वेट करते हैं, दिसंबर तक हम वेट करते हैं और उसमें भी आप जमा कर सकते
मतलब दिसंबर तक करते हैं। तो इस तरह उनके लिए अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक का समय होता है कि वो सर्टिफिकेट अपना जमा कर दें, जीवन प्रमाण पत्र।
जी। इसके अलावा इसके अलावा रक्षा विभाग की तरफ से कुछ और प्रावधान है जो मौली जी बताना चाहेंगे
हाँ
समय काल के लिए?
जी।
हाँ, हमारे यहाँ जो रक्षा पेंशन भोगी है उनके लिए स्पर्श नामक एक आ, हमारा सिस्टम चलता है जिसमें हम खुद ही पेंशन वितरण करते हैं। तो स्पर्श में ये प्रावधान है कि साल में किसी भी वक्त वो अपना लाइफ सर्टिफिकेट करा सकते हैं। उसमें नवंबर में ही कराना है ये अनिवार्य नहीं है। जब भी कोई लाइफ सर्टिफिकेट कराता है उसकी वैलिडिटी, उसकी जो अवधि है वो 12 महीने तक ही है। तो चूंकि ज्यादातर पेंशनर अभी तक नवंबर महीने में ही लाइफ सर्टिफिकेट कराते आए हैं, जो पुराने लीगेसी में थे और जो चलते आ रहे हैं वो नवंबर में ही कराते थे, इसलिए हमारे जितने भी पेंशनर हैं वो ज्यादातर नवंबर में ही लाइफ सर्टिफिकेट कराते आए हैं और इसीलिए ये जरूरी है कि नवंबर महीने में ही वो करा ले ताकि उनका आगे जाके पेंशन बंद ना हो। लेकिन अगर किसी ने सितंबर अक्टूबर में करा लिया है स्पर्श में, तो वो अगले साल सितंबर तक वैलिड रहेगा।
हम्म मतलब एक साल तक वैलिड रहता है।
हाँ, जब भी कराए उस डेट से 12 महीने तक लाइफ सर्टिफिकेट वैलिड रहता है।
तो ये अपना लाइफ सर्टिफिकेट कहाँ जमा करा सकते हैं डिफेंस पर्सनल्स जो स्पर्श में आते हैं?
हाँ, क्योंकि स्पर्श में जो आ गए हैं उन्नीस दो हजार इक्कीस से हमारे यहाँ स्पर्श लागू हुआ है, उसके बाद से हमारे अपने स्पर्श सर्विस सेंटर्स हैं, करीब 200 Sparsh service centres all India हैं, वहां पे कहीं पे भी जाके करा सकते हैं। अभी फेस ऑथेंटिकेशन के थ्रू वो अपने घर बैठ के आराम से कर सकते हैं, अपने मोबाइल पे एंड्रॉयड हो चाहे आईओएस हो, किसी भी मोबाइल पे डाउनलोड करके घर बैठे कर सकते हैं। अगर वो खुद करने में असमर्थ हैं तो वो स्पर्श सर्विस सेंटर जाके करा सकते हैं। हमारे 14 बैंकों के साथ भी एमओयू हो रखे हैं जो स्पर्श सर्विस सेंटर की तरह काम करते हैं, तो वो बैंकों में जाके भी करा सकते हैं और आईपीपीबी के जो लोग अवेलेबल हैं उनके थ्रू भी करा सकते हैं। और इसके अलावा वो स्पर्श जहां पर भी अवेलेबल है, उनका हेड ऑफ ऑफिस है या हमारे जो डीएडी के ऑफिसेज हैं, हर जगह स्पर्श के आउटलेट्स हैं, वो कहीं पर भी जाके करा सकते हैं।
हमारे साथ श्रोता जुड़ चुके हैं, रवि हैं हरिद्वार से। रवि जी, अपना सवाल पूछिए।
हाँ जी मैम नमस्कार, मैं रवि जवालिया बोल रहा हूँ गढ़वीर हरिद्वार से।
जी नमस्ते।
जी मैम, मैं मैं ये जानना चाहता हूँ मैम जी, जैसे भी अब आप बता रहे हैं कि स्पर्श जो इस योजना चलाई है, तो मैम अगर कोई वरिष्ठ मतलब नागरिक अपने जीवन प्रमाण पत्र जमा कराने में असमर्थ है तो उसके लिए क्या कोई टोल फ्री नंबर भी है जिससे वो संपर्क करके अपने जीवन प्रमाण पत्र प्राप्त करने के जानकारी ले सकता है मैम?
जी हाँ, आप स्पर्श का जो हेल्पलाइन नंबर है जो पीसीडीए प्रयागराज का है वो है एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य पाँच तीन दो पाँच। इसमें फोन करके पता कर सकते हैं कि किस तरह से करेंगे। लेकिन अगर आपको सिर्फ ये जानना है कि कैसे लाइफ सर्टिफिकेट करना है तो अभी जैसा मैंने कहा, आप अपने नजदीकी जो स्पर्श सर्विस सेंटर है उसमें जाके करा सकते हैं। वहां पे आपको असिस्ट करने के लिए लोग रहेंगे, वो आपको करा देंगे। और अगर वरिष्ठ हैं, अस्सी साल से ऊपर के हैं या आने जाने में असमर्थ हैं, तो आप आईपीबीपी के लोगों को घर पे बुला के भी डीएलसी करा सकते हैं।
हमारे दूसरे श्रोता हैं धर्मवीर दिल्ली से।
नमस्कार मैडम, मैं धर्मवीर गांधीनगर दिल्ली से बोल रहा हूँ।
नमस्कार धर्मवीर जी।
मैं ये पूछना चाहता हूँ, जन्म प्रमाण पत्र जो होता है हर प्रत्येक हिंदुस्तानी को बनाना जरूरी होता है जन्म से। ये जीवन प्रमाण पत्र क्या इसी से तालमेल है या ये कुछ अलग है? या जीवन प्रमाण पत्र क्या सरकारी गवर्नमेंट वालों को ही है, जैसे आप बता रहे हैं पेंशन लेने वालों को जरूरी होता है? और अगर कोई डॉक्यूमेंट इनके मिस हो जाए, कई जगह बाढ़ आ जाती है, मकान ढह जाते हैं, तो ऐसे में क्या सुविधा है कि इनके डॉक्यूमेंट सुरक्षित रह पाए?
देखिए धर्मवीर जी, इसमें ऐसा है कि जन्म प्रमाण पत्र जो है वो एक दूसरे प्रावधान के तहत जो सरकारी नियम है उसके तहत ये दर्ज होता है। जो जीवन प्रमाण पत्र है वो केवल पेंशनधारी जित जो जो हैं वो सरकार के हो या गैर सरकारी हो या केंद्र सरकार, राज्य सरकार, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या ऑटोनोमस बॉडी, कहीं के भी पेंशनर हो, तो ये प्रावधान हमेशा रहता है कि आपको एक बार साल में ये प्रमाण जरूर करना है कि आप जीवित हैं। तो उसमें ये ऐसा प्रावधान ये जो है ये स्पेसिफिक पेंशनर के लिए है, पेंशन भोगियों के लिए है। और जीव जो जन्म प्रमाण पत्र है ये तो अनिवार्य है हर नागरिक के लिए, वो जन्म से रिलेटेड है, इससे पेंशन भोगियों का कोई संबंध नहीं है।
और जो आपका दूसरा प्रश्न है जो दस्तावेज खो जाने का, ऐसा है कि इसीलिए हम ये डिजिटल मोड में करा रहे हैं, क्योंकि ये डिजिटल मोड में एक बार आप आ जाते हैं तो आपका जो बैंक अकाउंट है, आपका जो पेंशन अकाउंट है, वो अकाउंट आधार से लिंक होके रहता है और आधार से लिंक होने के बाद आपको सिर्फ एक बार इस ऐप को डाउनलोड करना है, फेस ऑथेंटिकेशन वाली ऐप। आप एंड्रॉयड फोन यूज करते हैं तो, और आप आईओएस में यूज करते हैं तो, और उसके बाद आपको केवल 30-40 सेकंड लगते हैं इस प्रमाण पत्र को अपना चेहरा सामने रख, रखना पड़ता है और आपके जो फोन के कैमरा है वो आपका फोन हो, आपके जानकार के कोई कोई भी स्मार्टफोन हो, उससे आप ये जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। तो दस्तावेज इसमें फिजिकली कोई भी दस्तावेज आपको जमा नहीं करना है, इसीलिए Digital Life Certificate बहुत सिक्योर है, बहुत स्वच्छ है, बहुत पारदर्शी है।
आगरा से हैं राजू फोन लाइन पर।
कनक जी नमस्कार।
नमस्कार राजू जी।
और दोनों भैया जी को मेरी नमस्कार।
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 आ, हम आपसे ये जानना चाहते थे कि ये जो ऑनलाइन लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने की प्रक्रिया वो पूरे देश में है या केवल सेंट्रल गवर्नमेंट की है?
देखिए, इसमें राजू जी मैंने पहले भी एक प्रश्न के उत्तर में बताया कि कोई भी पेंशनर हो, चाहे वो केंद्र सरकार, राज्य सरकार या ईपीएफओ के पेंशनर हो या किसी भी श्रेणी के कुटुंब फैमिली पेंशनर हो या पीएसयू के पेंशनर हो, ऑटोनोमस बॉडी के हो, किसी भी तरह के पेंशन भोगी हो, उसके लिए ये Digital Life Certificate का अभियान चलाया जा रहा है और आपको ये Digital Life Certificate जमा करना है, अनिवार्य है।
ध्रुव ज्योति जी, ये कैसे पता चलेगा कि Digital Life Certificate ठीक से जमा हुआ है या नहीं, इसकी जानकारी कैसे मिलेगी?
देखिए, जब Digital Life Certificate आप जमा करते हैं तो इसके प्रक्रिया में जो आपका आधार का जो डेटाबेस है, जिसमें आपका रेटिना, आपका बायोमेट्रिक जो फिंगरप्रिंट है और आपका जो चेहरे का जो पहचान है, ये सब उस डेटाबेस में मौजूद हैं और इस उस मौजूदा डेटाबेस से ये मैप होता है जब आप Digital Life Certificate जमा करते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे ही आपने जमा किया तो एक मैसेज आपको मिलता है आपके फोन पर कि आपका Digital Life Certificate जमा हो गया है।
हम्म।
और उसके बाद ये प्रक्रिया है कि जीवन प्रमाण के डेटाबेस से ये मैच होके जो पेंशन सैंक्शनिंग डिसबर्समेंट अथॉरिटी है उस तक, उन तक पहुंचती है और वो फिर वेरीफाई करते हैं कि ये सही आया है, नहीं आया है, कहीं नाम में कहीं गलती तो नहीं हो गई है या कहीं पे पीपीओ नंबर जो है वो गलत तो नहीं हो गया, किसी और का पीपीओ नंबर तो नहीं आ गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो करीब 48 घंटे के पश्चात या उसके अंदर आपको एक दूसरा एक एक और पुष्टिकरण आपको अपने मोबाइल पे और आपके कहीं कहीं ईमेल के ज़रिए भी मिलता है, बट मेजरली ये मोबाइल के ज़रिए आप तक पहुँचाया जाता है।
हम्म।
तो दो स्टेज पे ये पुष्टिकरण आप तक पहुँचाया जाता है।
मान लीजिए कि दूसरी बार में पुष्टि नहीं हो पाई है, हाँ। तो क्या पूरा फॉर्म दोबारा भरना पड़ता है?
तो इसमें ऐसा है कि ये जो Digital Life Certificate का जो प्र, की जो प्रक्रिया है ये जैसे मैंने आपको बताया अगर फेस ऑथेंटिकेशन से आप कर रहे हैं तो 30-40 सेकंड ही लगते हैं। तो अगर मान लीजिए आपको 48 घंटे में एक दोबारा नहीं मिला है या ऐसा मिला है कि आपका रिजेक्ट हो गया है तो दोबारा आप उस ऐप में जाएँ और ठीक से अपना पीपीओ नंबर डाल के दोबारा दर्ज करवा दें।
जी।
सुनो सुनो पेंशनर सुनो, जीवन का प्रमाण बुनो, हाथ में मोबाइल ले लो, चेहरे का पहचान दे लो। आसान है, इजी है, ऐप इसकी क्रेजी है, आपकी ही मर्जी है, अपना लो ये अर्जी है। फेस का ऑथेंटिकेशन, लाइफ का वेरिफिकेशन, देना ही है कंपल्शन, कर दिया सिंप्लीफिकेशन। कहीं जाने की जरूरत कहाँ, फेस ऑथेंटिकेशन जहाँ, फिर भी जाने की जरूरत जहाँ, डीएलसी के कैंप वहाँ। कभी जाने की जरूरत कहाँ, टीओपीपीडब्ल्यू जहाँ, हम लोगों का पहल अनोखा, बदला भारत कर धमाका।
जो श्रोता अभी अभी हमसे जुड़े हैं उन्हें हम बता दें कि आप सुन रहे हैं कार्यक्रम Public स्पीक। आज हम Digital Life Certificate पर चर्चा कर रहे हैं। आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं पेंशन और पेंशनर कल्याण विभाग में संयुक्त सचिव Dhrubajyoti Sengupta और रक्षा लेखा विभाग में संयुक्त रक्षा महानियंत्रक पेंशन सुश्री Molly Sengupta. ये कार्यक्रम हमारे mobile app NEWS ON AIR और दूरदर्शन की डीटीएच सेवा पर भी उपलब्ध है। ध्रुव ज्योति जी, ये बताइए कि कौन कौन सी संस्थाएँ, विभाग या पीएसयू के कर्मचारी Digital Life Certificate का लाभ उठा सकते हैं और आगे भविष्य में किन किन संस्थानों के कर्मचारियों को इसमें शामिल करने की योजना है सरकार की?
देखिए, जो आप सवाल पूछे हैं इसमें दो पार्ट्स हैं। इसमें एक तो है कि कौन इसमें जमा कर सकता है। जैसा मैंने बताया कि किसी भी श्रेणी के पेंशनधारी हो, चाहे वो Public सेक्टर अंडरटेकिंग हो, केंद्र सरकार से कार्य से निवृत्ति हुई हो या राज्य सरकार के हो, या किसी भी ईपीएफओ के जो पेंशनर्स हैं उसके जरिए अगर सेवानिवृत्ति हुई है, सभी को ये जीवन प्रमाण पत्र देना अनिवार्य है। और दूसरा है कि हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जितने पेंशनधारी हैं सभी को इस अभियान से जोड़ें। और आपको मैं बताते हुए बहुत हर्ष हो रहा है कि करीब पिछले साल हम लोगों ने Digital Life Certificate जब वर्जन दो ये लॉन्च किए थे पिछले साल के नवंबर के महीने में, तो ये पूरे साल में करीब डेढ़ करोड़, एक करोड़ सैंतालीस लाख Digital Life Certificate हम लोगों ने दर्ज कराने में समर्थ हुए थे।
हम्म हम्म।
और इस साल अभी तक जो आंकड़े आए हैं करीब 77 लाख Digital Life Certificate जमा कर चुके हैं हम लोग, और जो कि सारे संस्थाओं से के साथ जुड़ा हुआ है। और इसमें आपको मैं बता देता हूं कि पूरे 800 शहरों में ये Digital Life Certificate अभियान चलाया जा रहा है इस साल। और इसमें जितने public sector pension disbursing banks हैं करीब 17 हैं, सत्तावन pensioners welfare associations हैं, और जैसे सीजीडीए हैं, IPPB Indian postal payment bank हैं, जित, जिसमें करीब एक लाख अड़तीस हजार पोस्टमैन डाक सेवक इसमें लगे हुए हैं, और करीब एक हजार से अधिक नोडल अधिकारी इस अभियान से जुड़े हुए हैं।
हम्म।
पूरे अभियान का एक केंद्र बिंदु यही है कि हर पेंशनर को हम पहुंचे, हर पेंशनर से हम संपर्क में आए और हर पेंशनर को जीवन प्रमाण पत्र दाखिल करने में हम सहायता करें।
हमारे अगले श्रोता हैं प्रमोद जयपुर से। प्रमोद जी
जी नमस्कार। एक तो कोटि कोटि प्रणाम जो आपने इस तरह से सराहनीय वो मैं धन्यवाद देता हूँ आप लोगों को जो बड़े बूढ़ों के लिए आपने इतना वो सही वो मार्गदर्शन दे रहे हैं, आपके लिए दे रहे हैं।
नमस्कार।
दूसरी मेरा ये क्वेश्चन था कि राजस्थान गवर्नमेंट ने एक प्रावधान कर रखा है, सिंगल साइन ऑन एक डिजिटल वो है कि उसके माध्यम से सर्टिफिकेट दे देते हैं राजस्थान एम्प्लॉय राजस्थान पेंशनर को। तो राजस्थान एम्प्लॉय गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो पेंशनर को क्यों नहीं दे पा रहा है? वो उसका प्रावधान अगर कर दे तो बहुत बढ़िया रहेगा।
ये इसका आ, सीधा जवाब तो अभी मैं दे नहीं पाऊंगा क्योंकि ये राजस्थान सरकार से संपर्कित है, लेकिन आपसे अनुग्रह ये करूंगा कि आप इसे ज़रूर हमें पत्र लिखकर या ईमेल में आप हमको बताएं और इसको हम ज़रूर राज्य सरकार जो हैं, संदर्भित राज्य सरकार हैं, उनके साथ हम इसको ज़रूर इस मुद्दे को उठाएंगे और जो भी पेंशनधारी के सुविधार्थ जो बन पड़ेगा वो ज़रूर किया जाएगा।
ईमेल आप बता दीजिए। ईमेल
ईमेल आप जो डीओपीपीडब्ल्यू के का जो ईमेल है वो उस पे आप जाकर, ये पेंशनर्स पोर्टल है हमारा, एच टी टी पी एस आप लिख लें, एच टी टी पी एस उसके बाद कोलन, उसके बाद दो स्लैश ओब्लिक जिसको कहते हैं, उसके बाद स्मॉल्स में ही लिखिएगा pensioners portal, P E N S I O N E R S P O R T A L pensioners portal dot G O V dot in. In pensioners portal में जाके आप ये जो आपकी समस्या है इसको दर्ज कराइए, हम इसको संदर्भित राज्य सरकार के साथ इसको टेकअप कर लेंगे।
टोल फ्री नंबर भी बता दीजिए।
और जो टोल फ्री नंबर है हमारा one eight double zero one eight double zero one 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 nine six zero, ये टोल फ्री नंबर है। इसमें आप फोन करके भी ये दर्ज करा सकते हैं।
और फोन लाइन पर मौजूद हैं सुनील झा दिल्ली से। जी सुनील जी, हाँ बोलिए।
हाँ जी। मैं यही सवाल करना चाहता हूँ कि जैसे विकलांग वगैरह, विधवा वगैरह, साठ साल से ऊपर वाले के पेंशन मिलती है, इनका भी डीएलसी होता है सर क्या?
अगर वो पेंशनधारी हैं, पेंशनर हैं, जैसा मैंने आपको बताया कुटुंब पेंशनर अगर हैं तो किसी भी श्रेणी के पेंशनर को Digital Life Certificate जमा, जीवन प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य है।
कौन सा पोर्टल या ऐप डाउनलोड करना होता है इस सर्टिफिकेट को जमा करने के लिए?
देखिए, इसमें दो ऐप्स हैं, चाहे आप आईओएस अगर एप्पल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं या आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, तो Aadhaar face R D, A D H A R F A S E R D एक ये ऐप है और एक जीवन प्रमाण करके एक ऐप है। जीवन प्रमाण आपको उसका आइकन दिखता है और जो आधार फेस आरडी है वो छिपा रहता है, वो बैकग्राउंड में चलता रहता है। ये दोनों ऐप आप डाउनलोड कर लें। उसके बाद जीवन प्रमाण में जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको वो मेनू ड्रिवन है, वो आपको बताते जाएगा। आप वो स्टेप्स हैं, बहुत सिंपल आसान स्टेप्स हैं, उसको आप फॉलो करिए। तो एक बार दर्ज कराना पड़ता है, रजिस्टर करना पड़ता है और उसके बाद आप एक वेल लिट और बिना मूवमेंट वाला बैकग्राउंड के सामने आप खड़े हो जाएँ और आपका चेहरा जैसे ही दिखेगा, आपको एक बार आँख मूंदने की जरूरत है, एक बार आँख ब्लिंक करने की जरूरत है, पलक झपकने की जरूरत है और वो जीवन प्रमाण ऐप उसको कैप्चर करके आपको जीवन प्रमाण का सर्टिफिकेट आपको दिलवा देगा।
अगला सवाल अमजद अहमद का लेते हैं, मुंबई से हैं ये हमारे श्रोता। जी अमजद जी।
मैं मुंबई से अमजद अहमद फीतवाला पूछना चाहूँगा कि आपने जैसे बताया कि सभी कंपनीज को इसमें अलाउ किया जाता है, या वो पोर्टल हो या फिर ऐप पेंशन के थ्रू, क्या मल्टीनेशनल कंपनीज या मल्टीनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के लिए कोई अलग रूल है या फिर वे भी इसमें शुमार है?
जी।
देखिए, मल्टीनेशनल के बारे में आ, मैं मैंडेटेड नहीं हूँ, पर फिर भी मैं ये बता देता हूँ कि जो आपके सरकारी कोई भी अगर संस्थान से आप रिटायर किए हैं वो तो रहेंगे ही इसमें। इसके अलावा जो ईपीएफओ के अंडर में एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसके तहत अगर आपको कुछ पेंशन अगर आप मिल रहा है तो ये भी इसके प्रावधान में है। इसके अलावा जो Public सेक्टर अंडरटेकिंग है और जो ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशंस हैं गवर्नमेंट के, इसके पार्ट में ये है, तो मेरे हिसाब से मल्टीनेशनल कंपनी इसमें शामिल नहीं होते हैं।
इंदौर से अनिल जी हैं हमारे साथ अब। अनिल जी, क्या कहना चाहते हैं आप?
सबसे पहले तो आप सभी को हमारा प्यार भरा नमस्कार। और हमारा सवाल ये है कि जैसे हर साल नवंबर में जीवित होने का प्रमाण पत्र जमा करना होता है पेंशनर को, तो हम अब तो वैसे तो ऑफलाइन जाते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, लेकिन कई बार हमको समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वो लोग यही बताते हैं कि अब डिजिटल का जमाना है तो आप ऑन, आप ऑनलाइन कीजिए। कभी बोलते हैं कि आधार कार्ड सही नहीं है, कभी बोलते हैं पीपीएफ नंबर सही नहीं है। ऐसा करके दो दो तीन तीन बार हमको चक्कर काटना पड़ता है। तो मैंने कहा तो आप जो व्यक्ति अशिक्षित है या जो नई टेक्नोलॉजी नहीं जानता है वो ऑनलाइन कैसे कर सकता है?
इसमें देखिए ऐसा है कि आपको जो ऑनलाइन करना है इसमें आपके जानकार, आपके फैमिली के, परिवार के भी कोई सदस्य हो सकते हैं, आपके दोस्त हो सकते हैं, या कोई भी जानकार, कोई भी जो थोड़ा सा टेक सैवी है उसको आप साथ में लें, उनके मोबाइल पे ये ऐप डाउनलोड कर लीजिए और किसी भी स्मार्टफोन में ये अगर डाउनलोड हो जाता है वो आपके साथ बैठ के, आपके सामने बैठकर भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो लोकल पोस्ट ऑफिस है उससे आप संपर्क करें, जो आपका पेंशन डिसबर्सिंग बैंक है उससे आप संपर्क करें, जो स्पर्श सेंटर है उससे आप संपर्क करें। आप जैसे ही संपर्क करेंगे उनका आपके घर पे आके आपको आपके आपसे वो अपना Digital Life Certificate बनवा के आपको दिलवा देंगे, जो कि ये प्रावधान बनाया गया है और इसकी सुविधा हर पेंशनधारी ले सकते हैं।
अगर किसी को विधवा पेंशन किसी राज्य सरकार से मिल रही है तो क्या उसे भी हर साल Digital Life Certificate जमा कराना होगा?
जी, विधवा पेंशन भी फैमिली पेंशन का ही एक हिस्सा है और जैसा मैंने आपको बताया हर पेंशनधारी को ये Digital Life Certificate, जीवन प्रमाण पत्र साल में एक बार जमा कराना अनिवार्य है।
इस सर्टिफिकेट की कोई फीस भी होती है?
देखिए, ऐसे तो ये फीस अगर आप घर पे बैठ के कर रहे हैं, अपने हाथों से कर रहे हैं, कोई फीस नहीं है। अगर आप बैंक में जाके कर रहे हैं कोई फीस नहीं है।
हम्म
हमारे जो कैंप्स हैं उसमें आप जाके कर रहे हैं, हमारे 800, जैसे मैंने बता, बताया 800 शहरों में जो कैंप्स लगे हैं उसमें जो आईपीपीबी के कैंप्स हैं उसमें एक फीस उन लोग लेते हैं, सेवेंटी रुपीज का एक फीस लेते हैं।
हम्म
जो बैंक्स हैं, अदरवाइज जो जितने बैंक्स के कैंप्स हैं उसमें निशुल्क है। और आप इसीलिए सरकार ये चाह रही है कि आप इस ऐप, इन ऐप्स को डाउनलोड करिए और फेस ऑथेंटिकेशन के जरिए आप करिए, तो आपको ना बायोमेट्रिक के, के जरिए जाना पड़ेगा या आइरिस के जरिए जाना पड़ेगा। बिल्कुल निशुल्क आप अपने घर बैठे आप जीवन प्रमाण पत्र दर्ज करा सकते हैं।
ऐसा देखा गया है कि पेंशन भोगी की मृत्यु हो गई और उसके परिवार के सदस्यों ने इसकी सूचना बैंक या संस्थान को नहीं दी है, तो ऐसे मामलों से आप किस तरह निपटते हैं?
देखिए हाँ, सवाल थोड़ा Digital Life Certificate, अभी जीवन प्रमाण पत्र की बात कर रहे हैं हम लोग, तो जीवन प्रमाण की ही बात हम लोग कर, करना चाह रहे हैं।
सवाल थोड़ा हटकर है डिजिटल लाइफ Certificate से। जी जी। हम्म
तो लेकिन आपका प्रश्न का ऐसा है कि अगर ये तो अनिवार्य है कि अगर कोई पेंशनर की मृत्यु हो जाती है तो इसके प्रावधान है और इसको इसकी सूचना तुरंत त्वरित उस बैंक को या जो पेंशन डिसबर्सिंग अथॉरिटी है उनको प्राप्त होना जरूरी है फ्रॉम जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके जरिए। अगर वो नहीं होते हैं तो इसलिए ये जीवन प्रमाण पत्र उसका जमा नहीं हो पाएगा और जैसे ही जमा नहीं हो पाएगा तो इस इनका पेंशन उसके अगले महीने एक महीने हम लोग वे, वे, वेट करते हैं, उसके बाद रुक जाती है।
रुक जाएगी। तो इस तरह के मामलों से निपटने में काफी मदद मिलेगी Digital Life Certificate का एक ये भी फायदा होगा। अब समय हो रहा है कार्यक्रम को समाप्त करने का। हम अपने उन सभी श्रोताओं का आभार व्यक्त करते हैं जिन्होंने फोन लाइंस और डिजिटल माध्यम से इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया। पेंशन और पेंशनर कल्याण विभाग में संयुक्त सचिव Dhrubajyoti Sengupta और रक्षा लेखा विभाग में संयुक्त रक्षा महानियंत्रक पेंशन सुश्री Molly Sengupta, आप दोनों का स्टूडियो में आने और श्रोताओं के सवालों के जवाब देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
श्रोताओं, आपको एक कार्यक्रम कैसा लगा? कार्यक्रम के संबंध में आप अपने सुझाव हमें ईमेल कर सकते हैं। पता है A I R N S D talks at Gmail dot com. कार्यक्रम को दोबारा सुनने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन कर सकते हैं। इसके साथ ही Public स्पीक का ये अंक यहीं समाप्त होता है। अगले सप्ताह सोमवार रात ठीक साढ़े नौ बजे एक और मुद्दे पर चर्चा के लिए हम फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए Kanak Lata को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।